हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Study With Abhishek। तो थंबनेल तो आपने देख लिया होगा, टॉपिक मैं एक बार फिर से क्लियर कर देता हूं। Indian Coastguard एक 2023 बैच, न्यू रिक्रूटमेंट 2022, क्योंकि 2022 में ही ऑब्वियसली आएगी, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। नाविक जीडी यानी जनरल ड्यूटी, Navik DB यानी कि डोमेस्टिक ब्रांच और Yantrik के लिए जो न्यू वैकेंसी आएगी वो कब तक रिलीज की जाएगी, कंप्लीट डिटेल्स बताऊंगा आपको इस वीडियो में और अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल वेबसाइट बताऊंगा, ठीक है। तो अगर आप जानना चाहते हो इसके बारे में तो वीडियो को पूरा देखना और अच्छे से देखना। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हो, ऐसी ही वीडियो सबसे पहले पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। और एक इन्फॉर्मेशन है, ये पहले देख लो। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि मेरी अनअकैडमी पे क्लासेस होती हैं, फ्री स्पेशल क्लासेस, जिसके लिए आप इनरोल कर सकते हो। अभी मैं, अ, कल से एक नया बैच स्टार्ट कर रहा हूं जो कि बिल्कुल फ्री होगा आप सभी के लिए, जो भी लोग कोस्ट गार्ड की प्रिपरेशन कर रहे हैं, नेवी की, एयरफोर्स की कर रहे हैं, उन सभी के लिए। आपको करना कैसे है ज्वाइन, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, उसके थ्रू क्लिक करके आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करना है। उसके बाद वहां पे आपको मेरी प्रोफाइल कुछ इस तरीके से मिल जाएगी। आप चाहो तो एयरफोर्स, नेवी और कोस्ट गार्ड सेलेक्ट करना गोल को, या फिर एनडीए सेलेक्ट करना, और उसके बाद सर्च कर सकते हो आप क्या, अभिषेक कुमार, ये मेरी आईडी है, और इसको सर्च करोगे जब आप वहां पे तो मेरी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। कुछ इस तरीके से है, डीपी भी आप देख सकते हो यही सेम लगी हुई है। और वहां पे जाकर के आपको फॉलो कर लेना है। फॉलो करने के बाद आपको नोटिफिकेशन आएगी जब भी मेरी लाइव क्लास आएगी। अब अगर आप मेरी लाइव क्लास के लिए इनरोल करोगे तो आपसे एक कोड पूछा जाएगा जो कि फ्री कोड होगा, वो ABSTUDY10 है, उसको डालना है और फ्री में अनलॉक करके आप मेरी क्लासेस ले सकते हो। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप, अ, लो, हमेशा ही लो, मैं बोल रहा हूं बस आप एक बार आकर ट्राई करो, अगर आपको अच्छी लगी तो कंटिन्यू करना, अदरवाइज आप छोड़ देना, ठीक है, ये आप कर सकते हो। साथ ही साथ आपको मैं ये भी बता दूं कि अगर आप इसके लिए डेली नोटिफिकेशन, पीडीएफ नोट सब कुछ पाना, पाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक, अ, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे रखा है, वो मेरी क्लासेस के लिए स्पेशल ही है, तो वहां पे आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो उस टेलीग्राम ग्रुप को। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर चेकआउट करो। अब स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं टॉपिक पे। तो अब चेक करते हैं। सबसे पहले हमें करना होगा क्या, ये थ्री लाइंस दिख रही हैं, इस पे क्लिक करना होगा। इस पे मैं कर देता हूं क्लिक, यहाँ से कैरियर एंड अपॉर्चुनिटीज, और यहाँ पे जीडी, डीबी, Yantrik सबके लिए है। तो सबसे पहले मैं डीबी वाला क्लिक करता हूँ। डीबी के लिए क्लिक किया मैंने, नाविक डोमेस्टिक ब्रांच आपको दिख रहा है यहाँ पे। अब अलग-अलग करके बहुत सारी चीजें दी गई हैं, जैसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है, इसके बारे में कभी और बात करेंगे। Selection procedure, syllabus, medical standard, recruitment cycle, training, career progression, job profile, model question paper. हम चलेंगे रिक्रूटमेंट साइकिल के ऊपर, इस पे क्लिक करूंगा मैं, यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ, यहाँ से देख सकते हो ये जो है ICG carries out biannual recruitment for Navik domestic branch as per the following tentative schedule. तो यहाँ पे दिया गया एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन की डेट दी गई है, ये प्रीवियस ईयर जुलाई थी, रजिस्ट्रेशन करने की, अप्लाई करने की डेट जुलाई में थी। अ, स्टेज वन जो हुआ था वो मिड सितंबर में लिया गया था, स्टेज टू अक्टूबर नवंबर में, और उसके बाद स्टेज थ्री अप्रैल में और मतलब उसके नेक्स्ट ईयर अप्रैल में और स्टेज फोर अप्रैल में वही सेम मंथ में। सेकंड बैच के लिए जो साइकिल होती है वो कुछ इस प्रकार से होती है। दिसंबर में Notification रिलीज की गई थी प्रीवियस बार और उसके बाद सो ऑन आगे चीज़ें आप चेकआउट कर सकते हो कैसे हैं, इस प्रकार से सारी चीज़ें हुई थी, ठीक है। चलो अब बात करते हैं सीधे कि किस मंथ तक आ सकती है वैकेंसी। तो आपको मैं बता दूं कि इसके लिए जो फर्स्ट बैच साइकिल होती है वो जून जुलाई होती है, यानी अभी क्या है मई है, आज है तीस अप्रैल, मतलब नेक्स्ट जो अगला दिन होगा वो मई का फर्स्ट डे होगा। तो मई अब एक महीने बाद जो है Notification रिलीज कर दी जाएगी और जून जुलाई में ही आपका Online Form होगा, रजिस्ट्रेशन Online Form सारा कुछ कंप्लीट कराया जाएगा और उसके बाद सितंबर में इसका, अगस्त सितंबर में इसका पेपर कंप्लीट कराया जाएगा। और जो सेकंड बैच होती है वो नवंबर दिसंबर। तो आप समझ लो कि ये जून में इसके लिए Notification रिलीज की जाएगी और जुलाई में आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। तो अभी आपके पास एक महीने का टाइम है, अभी इसको जितने अच्छे तरीके से आप यूज करोगे वो बेटर रहेगा। खैर ये तो बात होगी डीबी की। अब हम थोड़ा बात कर लेते हैं जीडी की, क्योंकि वो भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से सीधे क्लिक किया कैरियर अपॉर्चुनिटीज और जीडी पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे फिर से एक बार रिक्रूटमेंट साइकिल पे क्लिक करते हैं। सेम यहाँ पे देख लो जुलाई में ही और दिसंबर में ही, यानी कि यहाँ पे सेम उसके लिए भी यही चीज लिखी गई है कि जून जुलाई और नवंबर दिसंबर। तो ये जीडी के लिए थी। उसके बाद अगर आप देखते हो तो ये Yantrik के लिए मैं क्लिक कर देता हूँ। Yantrik पे आते हैं, रिक्रूटमेंट साइकिल पे क्लिक करते हैं, रिक्रूटमेंट साइकिल पे यहाँ पे क्लिक करते ही चीजें आ गई आपके सामने और सेम वही चीज यहाँ पे भी लिखी गई है जून जुलाई और नवंबर दिसंबर। तो आपके लिए जो Notification आएगी वो जून में आएगी और अप्लाई आप जुलाई में कर पाओगे। मतलब जून जुलाई में इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई की जो प्रोसेस होती है वो कंप्लीट करा दी जाएगी, कुछ भी डिले नहीं होगी क्योंकि टाइम पे रिजल्ट दे दिया इन लोगों ने, ठीक है। बाकी अब आपको आगे क्या करना है, आप इसके लिए तैयारी में अभी से ही लग जाओ और जो आपके वीक पॉइंट्स है ना उस पर ज्यादा फोकस करना शुरू कर दो, क्योंकि स्ट्रॉन्ग पॉइंट तो आपके हैं ही, उसको दिखना है, ऐसा नहीं है कि उसको इग्नोर कर देना है, लेकिन वीक पॉइंट को ज्यादा ध्यान से देखना है और उसको अच्छे से सही करना है, फिक्स करना है, ताकि आने वाले टाइम में उस चीज को फिक्स करने के बाद आप एग्जाम क्लियर कर पाओ, ठीक है। और अभी एग्जाम पे नहीं, मेरिट पे फोकस रखोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा आपके लिए, ठीक है, क्योंकि एग्जाम क्लियर करना ही सब कुछ नहीं है, मेरिट में नाम आ जाए वो सबसे बड़ी बात है। तो ये चीजें हैं। बाकी आपको कोई भी डाउट होती है, कोई कंफ्यूजन हो जाता है आपके मन में, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। मेरी स्पेशल क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो अनअकैडमी पे, जो कि कोस्ट गार्ड के लिए स्टार्ट हो रही है मई में, एक मई से। तो उसके लिए क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है Unacademy Profile का, वहां से जाकर फॉलो कर लो। पहली बार जब लाइव क्लास देखोगे तो कोड पूछा जाएगा, वहां पे ABSTUDY10 डाल देना और आप फ्री में अनलॉक कर पाओगे। तो जरूर देखो एक बार, एक बार देखने में कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको अच्छी लगे तो कंटिन्यू करना, अदरवाइज मत करना। तो अभी के लिए इतना ही बताना था। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। आपको कोस्ट गार्ड के किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो भी आप मुझे बता सकते हो। मिलता हूं एक और वीडियो के साथ। Thank you so much everyone, जय हिंद।